कियंद्रिय भवन अनुसाइब संदान संस्थान के वग्यानिक भुकम प्रोधी मार्थिय बनाने की सरल तक्णिकों का ध्यान कर रहे हैं वो भी निर्मान की लागत बिना अतिक बढ़ाए प्राचेन खाल से ही बहरत में दिवारों के उपर चिट डाल कर माकानों का निर्मान करना ही सर्वाधिक आम तरीका र लातूर, भुज, चमोली, डोड़ा अधी के भुकम बिना प्रबलीकरत चनै की संरस्टनों के कारण ही गात्रक सावित हुए कनफाइन मिसेंड्री एक इस तरह का नया प्रयोग है जो फ्रेंग स्ट्रक्शर के जो भावन हैं उनकी तुलना में काफी कम कीमत पे उपलब्ध हो जाता है और इसका प्रयोग करने से जितनी आवशक्ता हमें भुकम के समय भावनों को सुरक्षित रखने के लिए जिस शक्त की जिस स्ट्रिंग्त की आवशक्ता है वो हम काफी कम कीमत में प्राप्त कर सकते हैं CSIR, CBRI पहला संस्थान है जहां हमने अपनी प्रयोग शाला में फुल स्केल के मकान बना कर उनका परीक्षन किया है और हमने इस परीक्षन में ये पाया हम इस तरह के मकान उपलब्ध करा स करते हैं जो भूकम परोधी होंगे पिछली कुछ दश्कों के दौरान मद्यम उच्चाई के भावनों की दिवारों को प्रबलित सिमिन कॉंक्रीट ठाइक और और बॉन वियुमों के द्वारा बांधने का एक बेहतर रिविकर प्रिविक्सित हुआ इस निर्माना प्रणली में पहले दिवारी चीने जाती हैं और सीसी टाइस तंभों के लिए रिक्त स्थान छोड़ दिया जाता है इन खाली जगहों में स्टील की छड़ें डाल कर इसे सिमिन कॉंक्रेट से बढ़ देते हैं इस तरह हम दिवारों को टाइस तंभों और बॉंड विमों के बीच बांध देते हैं इसे कहते हैं कनफाइन मेसनरी या परिबद चिनाई टाइस तंभों और बॉन्डब्रिमों से बंधि भावनों में दिवार से दिवार, दिवार से छत और दिवार से निव के बीच बंधन बेहतर होता है संपून संरचना आपस में बंद कर एक एकी क्रत इकाई की तरह काम करती है लेकिन कितना बंधन प्रयाप्त होता है इस प्रश्न का उत्तर CSIR केंद्रिय भवन अर्मसंदान संस्थान की शूट करता जानना चाहते थी इसलिए परिबद्द चिनाय पद्धती की विस्तरत अध्यन और भेतर समझेतु उन्नट मौडलिंग तक्निकों का परियोग के आगया सदानती गणनाई उत्साह जनक थी शूट करता अब परियोगों से यह सत्यापित करना चाहते थे कि परिबद्ध चिनाय के परियोग से संदर्चनाव के मजबूती और विरूपन चमता में कितनी व्रद्धी होती है इन परियोगों के लिए संस्तान की बिल्डिंग डैनामिक्स परियोग शाला में उत्क्रिष्ट अनुसंधान स्विधाएं उन्हें वो प्रब्द थी यहां 3 मीटर डंडे, 3 मीटर चोडे और 3 मीटर उंचे परिबद्ध चिनाय के मॉडल का निर्मान किया गया यह मॉडल 220 मिलिमेटर मूटी इटों की दिवारों से बना था चारों कोनों पर 4-4-10 mm व्यास के TMT स्टील सर्यों को 6 mm व्यास के स्टील के छल्लों से बांद कर खड़ा किया गया ये सर्ये निव के साथ भी बंदी थे इस तंभू के मद्ध में रकाबों को 200 mm और सेरो पर 100 mm के अंतराल पर बांदा गया इसके बाद दिवारों की चिनाई एक समय में अधिक्तम 1.2 मीटर के उचाई के चार्णों में की गई और सेसी टाई कॉलम और चिनाई की दिवार के बीच बेहतर बॉन के लिए दिवारों में 40 mm के दाते छोड़े गए दिवारों की दो प्रष्टों पर शट्रिंग लगाई गई और अन्य दो प्रष्ट थे चिनाई के दाते दार किनारे इसमें M20 Great Cement Concrete डाल कर पिन वैबरेटर से अच्छे तरह संगहनित किया गया इस प्रकार दाते दार खाचे कॉंक्रीट में फसकर टाई स्थम का हिस्सा बन गए और एक मजबूत सयोजन का गठन हुआ दाते दार खाचे ना हो तो 8 mm व्यास के 450 mm लंबे सरीय के टुगड़े परते एक चोथे रद्दे के बाद रखे जा सकते हैं ये बाहर निकले टुगड़े चिनाई के दिवार और कॉंक्रेट इस्तमनों के बीच एक अच्छा से लिजन प्रदान करते हैं दर्वाजों तता खिरकियों को लिंडल लेफल तक पहुंचने पर लिंडल बीम या बॉन बीम के निर्माण के लिए दिवारों के दुनों और शट्रिंग लगाए जाती है टाई कॉलम के बराबर ही बॉन बीम में भी सर्या प्रियोक्त होता है टाई बीम का सर्या टाई कॉलम से होतो हुए जाला जाता है फिर कॉंक्रेट डाल कर उसे संगरिद किया जाता है ताकि वो सभी दिवारों और टाई स्थम्भों को अच्छे तरह आपस में बांद ले टाइस तंबों में प्रियुक्त सरिया बॉन्द्विमों से हुटू हुए छट तक पहुंचता है और वहां छट के सरियों के साथ बांध दिया जाता है इस प्रकार यह सजनर्चना चारों और से तथा नीचे से उपर तक अच्छी तरह बंद जाती है लगबग एक महिनी के बाद जब प्रियोगात्मग मोडल में प्रियाप्न विजबूती आ गई तब इसे डाइनामिक लोट के अधिन टेस्ट किया गया अब 150 mm स्टोक लंबाई तथा 50 तंचम तके हाइड्रॉलिक एक्चुएटर को चक्रिय पार्शोबल लगाने के लिए परियुक्त किया गया परिबद चिनाई से बनी सन्रस्नाई प्रबलीत सन्रस्नाउ से 2 गुन और अप्रबलीत चिनाई वाली सन्रस्नाउ से 3 गुना बेहतर साबित हुई इससे सन्रस्नाई 35 प्रतिश्यत तक अधिक डक्टायल या लचीली भी हो गई निर्माण में सरल्ता, इस्थानिय इस्तर परुपलब्ध निर्माण समग्रियों का उप्योग और कम लागत के कारण ही परिबद्ध चिनाई परनाली दिनों दिन लोग परिया हो रही है कई कम और मद्यम उचावाली इमार्थी वरिबद्द चिनाय को उप्योग कर बनाई जा रही है अच्छे से अच्छे डिजाइन की इमार्थें भी गुनवत्ता सुनिश्चित न होने पर वांचित सुरक्षा परदान नहीं कर सकती सही तक्नीक और क्वालिटी को नजर अंदाज कर आज हम कुछ बचत तो कर सकते हैं किन्तों जब धर्ती थर्राती है तो यह बचत बहुत महेंगी साबित होती है कि यह बचत तो कि यह सर्यार किंदे बहुन को संदान से स्थांगों कि का एक पर आज है सदल कता सुक्राइब तक मेंगों को आपने पहुंचाने का का तो मेंग पहुत दिन सेसा है